जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. एक बार आप सभी का HRTC ऑनलाइन बैच में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से हम आपके साथ ऑनलाइन क्लास में जुड़ चुके हैं। इस क्लास में हम मोटर वाहन से रिलेटेड सड़क सुरक्षा संकेत, जानकारी और ड्राइविंग से रिलेटेड जितने भी सुझाव या फिर नियम रहेंगे उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। सो क्लास आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा HRTC का ऑनलाइन पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप www.vijaypatheducation.com के ऊपर या फिर प्ले स्टोर से Vijaypath government exam preparation app download कर सकते हैं, जिसमें से हमने सिर्फ दो सौ रुपये में HRTC कंडक्टर का ऑनलाइन बैच रखा है, जिसमें आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी। साथ में HRTC conductor exam के ऑनलाइन नोट्स भी आपको वहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो बिल्कुल नॉमिनल सा प्राइस हमने रखा है ताकि हर बच्चे जो हैं उस बैच को ज्वाइन कर सकें। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, अधिकतम स्वीकृत वजन जिसे मालगाड़ी पर किया जा सकता है। जो मालगाड़ी है उसके ऊपर मैक्सिमम कितना वजन हम रख सकते हैं? ऑप्शन है दस टन, सौ किलोग्राम, सौ किलोग्राम का मतलब एक टन होता है, कोई सीमा नहीं, या अनुमति के अनुसार अनुपात। तो देखिए मैक्सिमम वजन जो है, जैसे कोई एक ट्रक है उसके अंदर हम कितना भार जो है वो रख सकते हैं, डिपेंड करता है कि उसमें कौन सा सामान लेके जाना है और उसको कितनी अनुमति जो है वो मिली है, यानी कि वो ट्रक उसके अंदर कितना मैक्सिमम लिमिट तक जो है वो वजन के अकॉर्डिंग सामान जो है वो उसमें रख सकता है। तो option D is the right answer. Next one, most important question है आज की इस क्लास का, और इसमें आपको पूछा गया है ड्राइविंग के तीन रूल जो हैं वो कौन से हैं, मेन रूल जिनको मेन प्राइमरी रूल्स हम कहते हैं, प्राइमरी रूल्स ऑफ ड्राइविंग, उनको सही क्रम में आपको बताना है। सोचो, करो और देखो, पहला ऑप्शन है। दूसरा है करो, सोचो, देखो। तीसरा है पहले देखें फिर सोचें और फिर करें। और चौथा है पहले देखो फिर करो और फिर सोचो। तो देखिए कौन सा इसका राइट आंसर होगा ये आपको बताना है।
काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है इस क्लास का ये, और इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है आपके पास option number C. Option C इसका जो है वो बिल्कुल आ, सही आंसर रहेगा। इसमें आपको बताया गया पहले आप क्या करें, किसी भी चीज़ को देखें, ठीक है, आपने उसको सी कर लिया, देख लिया, उसके बाद उसको थिंक करें, आप उसके बारे में सोचें, आपने अपना दिमाग लगाया, आपने सोच लिया, उसके बाद आप डिसीज़न करें कि वो चीज़ करनी है या फिर नहीं करनी है। जैसे कि मान के चलते हैं कोई गाड़ी आपको ओवरटेक कर रही है, तो पहले आपने क्या किया, उसको देखा कि हाँ कोई गाड़ी ओवरटेक कर रही, फिर आपने थिंक किया कि आपने सोचा कि क्या मैं अपनी लिमिट, अपनी स्पीड को कंट्रोल करूँ, कम करूँ या फिर ज़्यादा करूँ, ठीक है, या फिर मैं उसको उसको अपनी लिमिट को उतना उतना ही रखूँ या फिर उसको पास दे दूँ, उसको जाने दूँ या उसको पीछे रखूँ, किस तरीके से या ब्रेक लगाऊँ, आपने सोचा। उसके बाद आपने कोई एक्शन किया, मतलब आपने अब क्या किया, ब्रेक लगाई और उस गाड़ी को क्या कर दिया, पास दे दिया। तो ये तीन मेन प्राइमरी रूल जो हैं वो माने जाते हैं, और इसका जो प्रॉपर सीक्वेंस है वो है पहले सी, थिंक एंड डू. तो इसका जो मतलब है पहले आप देखें, फिर सोचें और फिर लास्ट में करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिन्ह जो है ये किस चीज़ को बताता है। ये चिन्हों वाली जो क्लास थी हमारी, मैंने उसके उसमें पूरी की पूरी इस क्लास में मैंने आपसे ये क्वेश्चन जो है वो डिस्कस किए हैं, आप उनको एक बार देख लीजिए। देखिए गाड़ी बनी है तो गाड़ी <clears throat> के आगे जो है वो एक ऐसे सांप जैसे जो है वो बनाए गए हैं, मतलब यहाँ पे क्या है, फिसलन है। तो ये जो सड़क है वो कौन सी है, फिसलन वाली सड़क है, इसलिए option B is the right answer. Next one, जब कोई वाहन दुर्घटना में शामिल होता है तो किसी भी व्यक्ति को चोट लगती है <clears throat> तो आपको क्या करना चाहिए। मान के चलते हैं HRTC की बस है और उसका हाथ जो है वो दरवाजे में आ गया, ठीक है, किसी सवारी जो है उसका हाथ दरवाजे में आ गया, तो कंडक्टर को पहले क्या करना चाहिए, या फिर अगर आप उसकी जगह हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि उसी पोस्ट के लिए आप भी तैयारी कर रहे हैं। तो ऑप्शन ए कहता है <clears throat> घायल लोगों को चिकित्सा ध्यान रखने के लिए सभी उचित कदम उठाएँ और निकटतम पुलिस स्टेशन को रिपोर्ट करें। नेक्स्ट, वाहन को रोकें और पुलिस को रिपोर्ट करें। नंबर सी है चुपचाप वीडियो बनाएँ। नहीं, वीडियो बनाने वाला ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, निगलेक्ट कर दिया जाएगा। कुछ भी ना करें, अगर आप इंसान हैं तो आप कुछ ना कुछ तो करेंगे। ऑप्शन डी तो बिल्कुल भी नहीं है। <clears throat> तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। पुलिस को रिपोर्ट करना ज़रूरी है अगर कोई ऐस, ऐसी बात है, अगर कोई नॉर्मल सी चीज़ हुई है, सिर्फ हाथ दरवाजे में आया है, या फिर अगर कोई एक्सीडेंट ही हो जाता है, पुलिस को रिपोर्ट करना ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले उससे पहले जो है वो आपको क्या करना है, उसको चिकित्सा देनी है, यानी कि उसको पहले मेडिसिन या जो हेल्थ रिलेटेड जो भी उसकी चीज़ें हैं पहले उसको वो चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करवानी है, ठीक है, उसको सबसे पहले First Aid जो है वो प्रोवाइड करवानी। So option A is the right answer. Next one, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। <clears throat> इसमें एक घोड़े गाड़ी का चित्र दिया गया है और बीच में एक लाइन लगाई गई है। इसका तो डायरेक्ट ही मीनिंग है ऑप्शन सी, यानी कि जो तांगा है वो यहाँ से निषेध है। देखिए बैलगाड़ी और तांगे में दोनों में फ़र्क होता है। अगर आप अब पिक्चर को थोड़ा सा ध्यान से अगर देखें तो यहाँ पे जो चित्र है वो एक गधे का चित्र है, ना कि एक बैल का चित्र है। ये जो है एक घोड़े का है, घोड़ा या फिर गधा आप कह सकते हैं, ये एक तांगा है। ये क्वेश्चन आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट। ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का क्या रहेगा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक मोटर वाहन के चालक को किस तरफ चलना चाहिए? हमेशा सड़क के बाईं ओर, दाईं ओर, बीच में या फिर नीचे? तो देखिए ये तो बिल्कुल इजी है। हमें हमेशा जब भी हम ट्रैवल करते हैं, चाहे वो पैदल हैं या फिर वाहन में हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ अपनी लेफ़्ट साइड चढ़ना चलना है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ बाईं साइड जो है वो हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रैक्टर का चालक नहीं ले जाएगा। ठीक है जी, तो आपको बताना है ट्रैक्टर का चालक जो है वो क्या चीज़ नहीं ले जा सकता। चालक के अलावा तीन से अधिक व्यक्ति, ठीक है, मतलब मैक्सिमम उसमें तीन व्यक्ति जा सकते हैं। चालक, चालक के अलावा कोई भी व्यक्ति, चालक यानी कि जो ड्राइवर है, चालक सहित दो से अधिक व्यक्ति या किसी सामान को <clears throat> क्या वो नहीं ले जा सकता। तो इसका जो राइट आंसर है चालक के अलावा कोई भी व्यक्ति। ट्रैक्टर में जो है वो कोई भी व्यक्ति जो है वो इंक्लूड नहीं किया जाता है। जैसे कि स्कूटी है, स्कूटी में मैक्सिमम चालक के अलावा कितने व्यक्ति बैठ सकते हैं? सिर्फ एक। स्कूटी में मैक्सिमम दो बंदे बैठेंगे, एक होगा ड्राइवर जो गाड़ी को चला रहा है और एक उससे पीछे। वैसे ही जो ट्रैक्टर है उसमें सिर्फ और सिर्फ चालक ही बैठ सकता है, उसके अलावा कोई भी व्यक्ति जो है वो वहाँ पे अकॉर्डिंग टू रूल उसमें वो नहीं बैठ सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओवरटेकिंग खतरनाक है। तो आपको बताना है ओवरटेकिंग के बारे में कि जो ओवरटेकिंग है <clears throat> ये खतरनाक है कहाँ पर? एक्सप्रेस रोड पर, एक रास्ते पर, केयरलेस मोड और पहाड़ी के शिखर पर, और सीधे सड़क पर। वैसे तो ओवरटेकिंग जो है वो हमारे लिए खतरनाक है, लेकिन हम प्लेन रोड पर इसको ईजिली जो है वो कर सकते हैं। एक्सप्रेस रोड यानी कि बिल्कुल हाईवे है वहाँ पे तो हम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन बी एक रास्ते पर, तो रास्ते पर भी हम ओवरटेकिंग कर सकते हैं। ऑप्शन डी में बताया गया सीधे सड़क पर, तो अगर ना कोई नॉर्मल रोड है, स्ट्रेट रोड है, वहाँ पे भी हम ओवरटेक कर सकते हैं। लेकिन ऑप्शन सी अगर एक कोई पहाड़ी का शिखर है या फिर केयरलेस मोड है यानी कि एक तीखा मोड़ है, तो वहाँ पे हमें ओवरटेकिंग जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये चिन्ह हमें क्या बताता है? चिन्हों वाली क्लास में मैंने आपसे ये डिस्कस किया था। तो एक साइकिल का चित्र है यहाँ पर, और इसमें साइकिल के लिए हम क्या है उसको साइकिल वालों के लिए जो है ये रास्ता बनाया गया है। तो ऑप्शन कौन सा हमारा राइट रहेगा? Option B is the right answer. यहाँ से हम साइकिल क्रॉसिंग कर सकते हैं क्योंकि साइकिल के नीचे एक रास्ता बनाया गया, एक दानेदार जो है वो एक रास्ते बनाए गए हैं कुछ इस तरीके के। आपने अगर पिक्चर को ध्यान से देखा तो option B is the right answer. Next one देखिए, नई कार के लिए वन टाइम टैक्स है, तो नई जब भी हम कार लेते हैं वन टाइम टैक्स जो है हम भरते हैं, तो ये कब तक वैलिड जो है वो रहता है? पाँच साल के लिए, पंद्रह साल के लिए, पंजीकृत पंजीकरण रद्द होने तक, यानी कि रजिस्ट्रेशन पूरी होने तक एंड टाइम जो है, जैसे कि कोई भी हम गाड़ी लेते हैं पंद्रह साल की उसकी रजिस्ट्रेशन बनती है, उसके बाद उसको रिन्यू कर सकते हैं हम, या फिर उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह साल तक जो है वो हमारा टैक्स जो है वो वैलिड रहता है, यानी कि जो हमारी आरसी, आरसी गाड़ी की जो आरसी वैलिड है वो सिर्फ पंद्रह साल तक है, चाहे हम स्कूटी लें या गाड़ी लें, पंद्रह साल के बाद हमें उसके, उसको क्या करवाना पड़ता है, रीन्यू करवाना पड़ता है, यानी कि हमें टैक्स जो है वो दोबारा से देना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक चिन्ह बनाया गया है और ये चिन्ह किस चीज़ को शो करता है? गाड़ी है नीचे की तरफ उतर रही है, इसका मतलब है यहाँ पर क्या है, उतरन है, खड़ी उतरन है, यानी कि option A is the right answer. Next one, अब मैंने ये क्वेश्चन पहले भी आपके साथ डिस्कस किया था कि जब हमारे पास एक प्लस का सिंबल हो और एक बेड का सिंबल हो तो वो दोनों चित्र जो हैं वो किस लिए बताते हैं, एक अस्पताल को बताते हैं। इसका ऑप्शन सी जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। लेकिन उस सिंबल वाली क्लास में मैंने आपको बताया, अगर आपके पास सिर्फ एक प्लस का चित्र दिया है तो इसका मतलब अस्पताल नहीं है, अगर आपके पास एक बेड का चित्र दिया है तो इसका मतलब भी अस्पताल नहीं है। लेकिन ऐसा चित्र जिसमें प्लस और बेड दोनों दिए हैं तो वो होता है आपका अस्पताल। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आ, तुम गाड़ी चला रहे हो, एक वाहन तेजी से पीछे आता है चमकती हेडलाइट के साथ, तो तुम्हें क्या करना चाहिए? देखिए हमसे ये क्वेश्चन पूछा है कि जब हम गाड़ी चला रहे हैं और एक वाहन बिल्कुल स्पीड से जो है वो आता है, उसने हेडलाइट अपनी ऑन रखी है, डिप्पर उसने नहीं किया है, तो हमें क्या करना चाहिए? अपने पीछे की दूरी बनाए रखने के लिए तेज़ी लानी चाहिए? नहीं। अपनी ब्रेक लाइट दिखाने के लिए ब्रेक को स्पर्श करना चाहिए? हाँ, ये हम कर सकते हैं। सुरक्षित होने पर और उचित सिग्नल के साथ वाहन को ओवरटेक करने दें, या फिर उपरोक्त सही। सो इसका जो बेस्ट आंसर हमारे पास रहेगा वो है ऑप्शन नंबर सी, सुरक्षित होने पर उचित सिग्नल के साथ वाहन को ओवरटेक करने देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बात बताई गई है वाहन तेजी से आ रहा है, स्पीड से आ रहा है, तो मतलब कि जो पिछला वाहन जो आ रहा है वो उसको कंट्रोल करना मुश्किल है, तो हमें इजीली उसको क्या करने देना चाहिए, ओवरटेक करने देना चाहिए। अब लास्ट क्वेश्चन आज की हमारी सेकंड क्लास का, बिना गियर वाली गाड़ी चलाने की न्यूनतम आयु क्या है? अगर कोई बिना गियर वाली गाड़ी हम आ, साइकिल जो है वो चला रहे हैं तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, उसकी मिनिमम एज क्या रहनी चाहिए, अठारह, इक्कीस, सोलह या फिर उपरोक्त सभी। सो इसका राइट आंसर है सोलह साल। जैसे कि गाड़ी है या फिर स्कूटी बिना गियर वाली मोटरसाइकिल की, उसकी न्यूनतम आयु कितनी है? सोलह साल है। लेकिन लाइसेंस कब बनेगा? अठारह साल का ही बनेगा। जैसे कि साइकिल है, ठीक है, बिना गियर वाली कोई भी हम साइकिल यूज़ करते हैं तो हम सोलह साल के जब हैं तो हम उसको ईजिली सड़क के ऊपर चला सकते हैं। कोई एक ऐसा व्हीकल आ गया जैसे कि आजकल इलेक्ट्रिक स्कूटी है, तो हम सोलह साल में हम उसको चला सकते हैं। न्यूनतम आयु क्या है उसकी? सोलह साल है। स्कूटी अगर हम चला रहे हैं तो सोलह साल की आयु में हम उसको चला सकते हैं रास्ते के ऊपर। लेकिन रास्ते के ऊपर हम तभी चला सकते हैं जब लाइसेंस बनेगा, और लाइसेंस बनने की मिनिमम एज कितनी है? अठारह साल। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। सो आज की इस क्लास में हमने पंद्रह से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए आप अपनी तैयारी रखिए, मौका आप लगाते रहिए Vijaypath Education के साथ। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं जुड़ूंगा। तब तक जय हिंद, जय भारत।